Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई रोमांटिक लव स्टोरी लेकर। स्ट्रेंजर हस्बैंड, ये इस ड्रामे की Hindi एक्सप्लेनेशन का पार्ट वन है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टेप मॉम she को चाटा लगाती है, तीन दिन बाद तुम्हारी शादी है, कुछ गड़बड़ मत करना, वैसे भी तुम खुश नसीब हो जो इतने अमीर परिवार में जाने वाली हो। शी बोलती है, अगर वो लोग इतने ही अच्छे हैं तो आप अपनी बेटी की शादी मिस्टर लियू से क्यों नहीं करा देती। स्टेप मॉम उसे एक तमाचा लगा देती है, भूलो मत तुम्हारी ग्रैंडमा अभी हॉस्पिटल में एडमिट है, उनका इलाज सिर्फ मैं ही करा सकती हूँ। ये सुनकर शी शादी के लिए मान जाती है। तीन दिन के बाद मिस्टर लियू का असिस्टेंट she को लेने आता है। स्टेप मोम उसे वार्निंग देती है, वहाँ जाकर कुछ गड़बड़ मत करना। She assistant के साथ मिस्टर लियू के घर आती है। घर के अंदर घुसते ही लियू की बहन शिनशिन उस पर चिल्लाने लग जाती है, तुम्हें आने में इतनी लेट कैसे हो गई, मेरे भाई को पता चला तो तुम्हें डिवोर्स दे देगा। शी बोलती है, अगर वो देना चाहता है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। शिनशिन बोलती है, तुम तो कुछ ज्यादा ही समझदार हो। मिस्टर लियू की मोम बोलती है, ठीक है, ज्यादा समझदार बनने की कोई जरूरत नहीं है, आगे से ऐसी गलती मत करना। वैसे मेरा बेटा तुमसे कई गुना ज्यादा अच्छी लड़की डिजर्व करता है। पता नहीं ग्रैंडपा ने क्या कचरा मेरे बेटे के सर मंड दिया है। शी को अपने फर्स्ट लव चैंग की याद आती है। उसकी मोम ने भी ऐसा ही कुछ कहकर उसे रिजेक्ट कर दिया था। ऑफिस में मिस्टर लियू अपने एम्प्लॉय पर भड़क रहा था, छोटा सा भी काम तुम सही से कर नहीं पाते हो, और दोबारा प्रेजेंटेशन तैयार करने को बोल देता है। लियू को ग्रैंडपा का कॉल आता है, आज तुम्हारी शादी हुई है और तुम ऑफिस में क्या कर रहे हो? लियू बोलता है, ये शादी आपने फोर्स कर कर कराई है। ग्रैंडपा बोलते, वो लड़की बहुत ही अच्छी है, इवन बहुत स्मार्ट भी है, वो तुम्हारे बिजनेस में भी हाथ बटा वो तुम्हारे बिजनेस में भी हाथ बटा सकती है, तुम्हें उससे ज्यादा अच्छी लाइफ पार्टनर कभी नहीं मिल सकती। वैसे मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मरने से पहले तुम्हारे बच्चों को अपनी गोद में खिलाना चाहता हूँ। लियू बोलता है, ठीक है मैं घर आ जाऊंगा। शी जैसे ही कपड़े चेंज कर कर रूम में आती है, लियू वहाँ होता है। लियू उसे कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करने के लिए देता है। कॉन्ट्रैक्ट पढ़कर शी तो शॉक हो जाती है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग लियू उसे दो साल के बाद डिवोर्स दे देगा। शी बोलती है, क्या मेरा हस्बैंड यही चाहता है? लियू सोचता है, क्या इसे नहीं पता कि मैं ही इसका हस्बैंड हूँ? एक्चुअली में शी को लग रहा था जो उसके सामने खड़ा है वो उसके हस्बैंड का कजन है। शी बोलती है, अगर तुम्हारा भाई दो साल के बाद मुझे कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग डिवोर्स देना चाहता है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लियू उसे अपना ब्लैक बैंक कार्ड दे देता है, यानी अनलिमिटेड पैसे। शी वो कार्ड एक्सेप्ट कर लेती है ताकि अपनी ग्रैंडमा के हॉस्पिटल के बिल पे कर सके। लियू गुस्से में बाहर आता है। शिनशिन बोलती है, भाई आप ग्रैंडपा को बोलकर उस लड़की को डिवोर्स दे दो। लियू बोलता है, भूलो मत, अब वो तुम्हारी भाभी है।
ये बोलकर चला जाता है। शिनशिन को तो गुस्सा आ जाता है, मैं उस भाभी को सुकून से जीने नहीं दूंगी। नेक्स्ट मॉर्निंग शिनशिन नींदों में उठकर आ रही थी। शी उसे गिरने से बचा लेती है, लेकिन शिनशिन उसे दूर हटा देती है। तुम खुद को समझती क्या हो? मदर इन लॉ पूछती है, तुम कहाँ जा रही हो? शी बताती है, मैं अपनी ग्रैंडमा से मिलने हॉस्पिटल जा रही हूँ। मदर इन लॉ बोलती है, आकर नहा लेना, पता चला हम सब भी बीमार हो गए। शी को बुरा लगता है, लेकिन ओके बोलकर चली जाती है। हॉस्पिटल में वो नर्स को बता देती है, मैंने सारे बिल क्लियर कर दिए हैं, तो क्या मैं अपनी ग्रैंडमा से मिल सकती हूँ? नर्स बोलती है, आपको उन्हें महंगे वार्ड में शिफ्ट करना होगा, यहाँ आप नहीं मिल सकती। तभी शी को स्टेप मोम का कॉल आता है, वो उसे तुरंत घर बुलाती है। शी पहले लियो की कंपनी में आती है इंटरव्यू देने। एम्प्लॉय लियो को आकर शी का रिज्यूम देता है, आपकी वाइफ ने कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई किया है। लियो उसका रिज्यूम देखकर शौक हो जाता है, क्योंकि शी ने कॉलेज में टॉप किया था। लियो बोलता है, जो प्रोसीजर है वही फॉलो करो। एचआर शी का इंटरव्यू ले रही थी और बड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछ रही थी, लेकिन शी बड़े आराम से उनका जवाब दे रही थी। एचआर भी उससे इम्प्रेस हो जाती है, ये तो सच में जीनियस लड़की है। इंटरव्यू के बाद लियो स्टेप मोम के घर आती है। स्टेप सिस्टर मोमो डैड को बोलती है, मैंने आपकी एक्स वाइफ का ब्रेसलेट बेच दिया है, वैसे भी अब हमारे किस काम का, वो तो मर गई है ना। ये बात शी ने सुन ली थी, वो गुस्से से अंदर आती है। मोमो बोलती है, अकेले ही आई हो, अपने बीमार पति को लेकर नहीं आई। एक्चुअली में शी और उसके बाकी फैमिली मेंबर्स को लगता है शी के हस्बैंड यानी मिस्टर लियू को कोई खतरनाक बीमारी है, इसीलिए उसने शी को चुना है शादी के लिए। शी मोमो को चाटा लगा देती है, मेरे हस्बैंड के बारे में तमीज से बात करो। मोमो भी उसे लगाने वाली थी, पर डैड उसे रोक लेते हैं। डैड शी को बोलते हैं, मिस्टर लू के सामने मेरी तारीफ करना मत भूलना। एक्चुअली में डैड चाहते थे मिस्टर लियू उनके बिजनेस में हेल्प करे। शी सोचती है ये सारे लोग कितने लालची हैं। शी को देखकर स्टेप ब्रदर की नीयत भी बिगड़ जाती है और वो शी की टीम में कोई मेडिसिन मिला देता है। शी उसे पी लेती है और वहां से चली जाती है। शी को होश नहीं था, वो कार में बैठती है। स्टेप ब्रदर भी अंदर आ जाता है और बदतमीजी करने लग जाता है। शी उसे धक्का मार देती है और तुरंत ड्राइवर को कार चलाने को कहती है। She mister Liu के घर ना जाकर रास्ते में उतर जाती है, क्योंकि उसे लग रहा था अगर इस हालत में वो घर गई तो लियू की फैमिली उस पर गुस्सा करेगी। तभी लियो अपनी कार में आ जाता है। शी उसकी कार में बैठ जाती है। शी को लियो में अपना एक्स बॉयफ्रेंड चैंग दिखाई दे रहा था। तुम मुझे बिना बताए छोड़कर क्यों चले गए थे? लियो उसकी चोट देखता है और उसे अपने घर लेकर पहुंचता है। She car से निकलते ही उसकी बाहों में पड़ जाती है। असिस्टेंट तो ये देखकर शौक हो जाता है, ये तो कमाल है। लियो उसे उठाकर घर के अंदर लाता है और बेड पर लिटाकर जा रहा था। शी उसे रोक लेती है, तुम मेरे लिए वापस आए हो ना? मुझे पता है तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो। लियो बोलता है, तुम मुझे गलत पर्सन समझ रही हो।
पर शी तो उसे किसी कर देती है। लियो तो उसे दूर हटा देता है, पर शी उसे हक कर लेती है तो लियो उसे उठाकर बाथरूम के टब में फेंक देता है। अब आ गई क्या होश में? लेकिन लियो को तो अभी भी अपना एक्स बॉयफ्रेंड चैंग ही दिख रहा था और बोलती है, मेरे हस्बैंड ने मुझे ब्लैक कार्ड दिया है, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें फाइनेंशियली सपोर्ट करूंगी। लियो तो गुस्से में उसे छोड़कर बाहर आ जाता है और असिस्टेंट से जिंजर टी मंगवाता है। शी जैसे ही होश में आती है उसे अपनी हरकतें याद आती है। लियो शी को बाहर बुलाता है, होश में आ गई हो तो बाहर आ जाओ, वरना मैं उठाकर भी ला सकता हूँ। शी डरते हुए बाहर आती है और उसे सॉरी बोलती है अपनी हरकतों के लिए। लियो उसे जिंजर टी पीने को कहता है। शी बोलती है इसकी कोई जरूरत नहीं है, रात हो गई है, मुझे अपने घर जाना चाहिए। लियो बोलता है ऐसे कपड़ों में जाओगी? शी ये देखकर एम्बेरस होकर वापस बाथरूम में चली जाती है। लियो बाथरूम का डोर खोल लेता है। शी ने उसका टावल लिया था। लियो को बिल्कुल भी पसंद नहीं है कोई उसकी चीजों को हाथ लगाए। शी उसे सॉरी बोल देती है। लियो उसे जिंजर टी पीने को कहता है और फिर उसके बाद कपड़े चेंज करने के लिए देता है। शी उसे अपना कार्ड देती है, इसमें फोर्टी थाउजेंड है इन कपड़ों की पेमेंट। लियो स्माइल करने लग जाता है, चुपचाप कपड़े पहन लो। शी कपड़े चेंज करने के बाद अपनी दोस्त वांगशिंग को मैसेज करती है, प्लीज मुझे लेने आ जाओ, मेरी सास को पता चला मैं किसी और आदमी के घर हूँ तो वो लोग मुझे घर से निकाल देंगे। वांगशिंग तो ये मैसेज सीधा मिस्टर लियो की मोम यानी शी की सास को भेज देती है। असल में वांगशिंग लियो से बहुत ज्यादा नफरत करती है, उसे लगता है उसकी वजह से लोग उसे टेंशन नहीं देते। शिनशिन लियो के घर आती है। शी उसकी आवाज सुनकर रूम में छुपने लग जाती है। शिनशिन रूम में आती है पर लियो उसे वहां से दफा होने को कह देता है। शिनशिन बोलती भड़क क्यों रही हो और चली जाती है। लियो शी को बाहर निकलने को कहता है और उससे पूछता है क्या तुम्हें शिनशिन से डर लगता है? लियो बोलती है वो मेरे हस्बैंड की बहन है, अगर उसने घर में बता दिया मैं तुम्हारे साथ इस घर में हूँ तो सोचो वो लोग मेरे साथ क्या करेंगे। वैसे तुम मेरे हस्बैंड के बड़े भाई लगते हो या छोटे? लियो स्माइल करने लग जाता है, आज रात तुम यहीं रुक जाओ, रात बहुत हो गई है। नेक्स्ट मॉर्निंग शी की सास उस पर भड़क रही थी, तुम किसी और आदमी के घर पूरी रात कैसे रह सकती हो, तुम मेरे बेटे को धोखा दे रही हो। शी बोलती है ऐसा कुछ नहीं है। मदर इन लॉ से घर के बाहर पर बैठने की पनिशमेंट दे देती है, जब तक मैं तुम्हें बोलूँ ना वहां से उठना मत। शी ऐसा ही करती है। एक घंटे बीत जाते हैं, उसकी हालत खराब हो रही थी। शिनशिन देख लेती है और अपने भाई को कॉल करती है, शी को मोम ने पनिशमेंट दी है, जल्दी से घर आ जाओ। लियो बोलता है मैं मीटिंग में हूँ और कॉल कट कर देता है। शिनशिन सोचती है कैसा है, हमेशा इसे प्रोटेक्ट करता रहता है और अब उसे अपनी ही वाइफ की नहीं पड़ी।
शी बेहोश हो जाती है। शी हॉस्पिटल में थी। लियो से बोलता है, चिंता मत करो, तुम्हारी मदर इन लॉ को मैं समझा दूंगा, हमारे बीच कुछ नहीं हुआ था। नेक्स्ट सीन में शी अपनी क्लास में थी, किसी ने उसके डॉक्यूमेंट फाड़ दिए थे। ये काम वांगशी का था। वो उसे दुखी देखकर बहुत खुश हो रही थी। प्रिंसिपल शी को आकर बताता है, तुम्हें मिस्टर लियू की कंपनी में जॉब मिल गई है, उनका असिस्टेंट भी तुम्हें लेने आया है। ये सुनकर वांगशी तो जल जाती है और बोलती है, जरूर प्रिंसिपल ने तुम्हारी सिफारिश लगाई होगी। असिस्टेंट बोलता है, शी ने इंटरव्यू क्लियर कर कर ये जॉब खुद हासिल की है। वांशी बोलती है, मैं तुम्हारी दोस्ती पर तुमने मुझे नहीं बताया तुम इंटरव्यू देने जा रही हो। शी कुछ नहीं बोलती और असिस्टेंट के साथ जाने लगती है। वांगशी बोलती है, मुझे भी अपने साथ ले जाओ ना, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ ना। शी बोलती है, तुम यहीं पर ठीक लगती हो। एक्चुअली में शी को पता था उसके डॉक्यूमेंट उसी की दोस्त ने फाड़े हैं। इवन वो ये भी जानती है वांगशी उससे बहुत ज्यादा नफरत करती है। वांगशी बोलती है, नहीं ले जाना चाहती मत लेकर जाओ, इत-, इतना भाव क्यों खा रही हो। शी भी उसे अच्छा खासा सुनाकर चली जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे, बाय बाय।